दोस्तों, मेरा नाम है kumkum binwal. Twitter अब Elon Musk का हो चुका है। जब से ये खबर सामने आई है तब से खास वर्ग में बहुत खुशी है। लोग पूछ रहे हैं कि क्या अब जब Twitter को नया बॉस मिलने वाला है तो उसकी पॉलिसी भी बदलेगी, उसके फीचर्स बदलेंगे, एडिट ऑप्शन मिलेगा क्या, तरह तरह की बातें। और ख़ासतौर पर ब्लू टिक को लेकर काफ़ी सवाल उठ रहे हैं कि क्या ब्लू टिक अब किस आधार पर बांटे जाएंगे, क्योंकि अभी तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा कि Twitter किस आधार पर ब्लू टिक अपने यूजर्स को बांटता है। खास तौर पर जिस तरह से अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति को Twitter ने एक वक्त में बैन कर दिया था, उनके ट्वीट्स डिलीट कर दिए थे, Elon Musk के आने पर Twitter पर Donald Trump की वापसी की अटकलें शुरू हो गई हैं। दरअसल Twitter इंक के फिलहाल मुख्य कार्यकारी अधिकारी पराग अग्रवाल ने अपनी कंपनी के कर्मचारियों को टाउन हॉल मीटिंग के लिए बुलाया। कर्मचारियों ने उनसे सवाल पूछा उस मीटिंग में कि क्या अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति की भी Twitter पर वापसी होगी, क्योंकि पिछले साल Twitter ने उन्हें लाइफ टाइम बैन कर दिया था। तो जवाब में पराग अग्रवाल ने कहा कि इस बारे में फिलहाल Elon Musk से कोई बात नहीं हुई है। दोस्तों, ये सवाल इसीलिए उठा क्योंकि Twitter ने जब अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति Donald Trump को अपने प्लेटफॉर्म से पिछले साल बैन किया था, तब उस वक्त Elon Musk ने कहा था कि वो इस प्लेटफॉर्म को सुधारना चाहते हैं और Elon Musk खुद फ्री स्पीच को बड़ा ज़रूरी बताते रहे हैं, कहते रहे हैं कि वो फ्री स्पीच के पक्षधर हैं, चाहे बात किसी की भी हो, कोई भी हो, उसे पूरा आ, मौका मिलना चाहिए अपनी बात कहने का। दोस्तों, इस बीच अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति ट्रंप ने भी कह दिया है कि कुछ भी हो जाए वो Twitter पर वापसी नहीं करेंगे। एक न्यूज़ चैनल को दिए इंटरव्यू में ट्रंप ने कहा कि वो अपने social media platform Truth Social पर ही बने रहेंगे। दोस्तों, आपको याद होगा कि Twitter ने ठीक अमेरिका के चुनाव के वक्त अमेरिका के उस वक्त के राष्ट्रपति Donald Trump के ट्वीट्स डिलीट किए थे। बाद में उनका अकाउंट भी डिलीट कर दिया था, लाइफ टाइम बैन लगा दिया था उन पर। मस्क के Twitter टेकओवर के बाद अमेरिका में हलचल है, खासतौर पर व्हाइट हाउस में हलचल है। आप जानते हैं डेमोक्रेट्स को इस बात की चिंता है कि इस टेकओवर का असर क्या 2024 के राष्ट्रपति चुनाव में मिल सकता है। क्यों? क्योंकि Twitter हाल के सालों में अमेरिका में चुनाव में एक बड़ा फैक्टर रहा है। खुद Elon Musk ने कहा है कल इस Twitter की खरीद के बाद कि मुझे उम्मीद है कि मेरे बुरे से बुरे आलोचक भी Twitter पर रहें, क्योंकि फ्री स्पीच का यही मतलब है। क्या आपको भी लगता है कि Elon Musk के आने से Twitter में क्रांतिकारी बदलाव आएंगे? तो comment बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा। आपके हिसाब से वो बदलाव क्या होने चाहिए?